My electrical skills यूट्यूब channel पर आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, electrician को टूल्स क्या-क्या ज़रूरत पड़ता है और क्या नाम है इस टूल्स का और क्या काम आता है ये सारे टूल्स, इसके बारे में हम सीखेंगे और जानेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ऐसे ही हम इलेक्ट्रिक का वीडियो इस चैनल पे अच्छे अच्छे बनाते रहते हैं, तो आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर देख के जाइएगा फ्रेंड्स। तो चलिए हम electrician के टूल्स के बारे में जानते हैं, क्या-क्या नाम है और क्या-क्या काम है इसका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इधर छोटे वाले टूल्स से। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स यहाँ से, लाइन टेस्टर से। देखिए ये हमारा लाइन टेस्टर है, ये अति आवश्यक टूल्स है जो करंट को मतलब धारा को चेक करता है, लाइन टेस्टर इसको बोलते हैं। कम्बिनेशन प्लायर है, आप जानते ही होंगे इसका काम क्या है और इसका नाम अधिकतर लोग जानते होंगे। ये वायर कटर है और वायर छीलने का काम आता है, वायर स्ट्रिपर बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये है केबल कटर और केबल छीलने का काम आता है, ठीक है। उसके बाद ये नोज प्लायर है, ये भी एक नोज प्लायर ही है लेकिन दोनों का फंक्शन अलग-अलग है। यहाँ पे देखिए तपाड़िया का एक स्क्रू ड्राइवर का सेट है जो चार मुंह का स्क्रू ड्राइवर है और ये डबल वाला मतलब नॉर्मल स्क्रू ड्राइवर। तो ये आप अलग-अलग जगह पे अलग-अलग इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद क्लैंप मीटर है हमारे पास। ये क्लैंप मीटर में हम एम्पियर चेक कर सकते हैं, वोल्टेज चेक कर सकते हैं, डीसी वोल्टेज चेक कर सकते हैं, ओम चेक कर सकते हैं और आपको ट्रांजिस्टर चेक करना है तो ट्रांजिस्टर भी चेक कर सकते हैं, मतलब रेजिस्टेंस भी चेक कर सकते हैं, मतलब हर चीज़ चेक कर सकते हैं इसमें लगभग। तो हम खास तौर से इसका करंट चेक करने के लिए, एम्पियर चेक करने के लिए क्लैंप मीटर इस्तेमाल करते हैं, वोल्टेज भी चेक करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, अर्थिंग भी चेक, मतलब इस्तेमाल होते रहता है अलग-अलग जगह पे। तो इसके बारे में आप अधिक जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स कीजिएगा, हम इसका एक वीडियो बना देंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट टूल्स पे चलते हैं। ये हमारा टेस्ट लैम्प, ये इंपॉर्टेंट टूल्स है फ्रेंड्स electrician के लिए, टेस्ट लैम्प। उसके बाद हम बड़े टूल्स में चलें तो देखिए यहाँ बोस का हैवी पावर वाला ड्रिल मशीन है जो नॉर्मल भी चलता है और हैमर मोड में भी चलता है। तो ये एक ड्रिल मशीन है, दूसरा drill machine normal drill machine है, ठीक है। तो इसको हल्का फुल्का काम के लिए इस्तेमाल करते हैं और हैवी वर्क के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं। इसमें देखिए यहाँ पे नॉर्मल और हैवी करने के लिए स्विच दे रखा है, तो यहाँ पे हैमर हो जाता है, यहाँ पे नॉर्मल हो जाता है। स्विच को ऐसे घुमा के देखिए, तो आप आई थिंक इस्तेमाल किए होंगे तो जानते होंगे, नहीं किए होंगे तो इसको देख लीजिए। इसका बीट अलग अलग साइज का आपको मार्केट में मिल जाता है। ये दीवार छेद करने का बीट अलग होता है, लकड़ी छेद करने का बीट अलग होता है और लोहा छेद करने का बीट अलग होता है। तो लोहा आप इसमें छेद करेंगे, लकड़ी दीवार इसमें लकड़ी दीवार भी छेद कर सकते हैं, लेकिन बीट इसमें चेंज करना होगा आपको। अभी दीवार वाला बीट इसमें भी लगा है, इसमें भी दीवार वाला बीट लगा है। आप काम करने लगेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा बीट दीवार का है, कौन सा लोहा का और कौन सा लकड़ी का है। तो ये दोनों बॉस कंपनी का ड्रिल मशीन हो गया। इसके बाद देखिए ग्राइंडर मशीन। तो ग्राइंडर मशीन में अभी हमारे पास ये ब्लेड लगा हुआ है लोहा काटने का, इसमें वाल काटने का भी ब्लेड लगा सकते हैं और वाल काट सकते हैं, ठीक है। तो ये भी बॉस कंपनी का है ग्राइंडर मशीन हमारा। उसके बाद देखिए ये ब्लू लैंप है, केबल को स्ट्रेट थ्रू ज्वाइन करते हैं तो ब्लू लैंप की ज़रूरत पड़ता है। उसके बाद ये देखिए ये है पंचिंग टूल्स। तो तीन से एम एम तक केबल को पंच करने के लिए ये पंचिंग टूल्स, क्लिम्पिंग टूल्स कह सकते हैं, तो ये इस्तेमाल करते हैं हम, ठीक है। केबल लक्स को पंच करता है ये। उसके बाद ये देखिए हमारे पास गोटी रिंच है, इसको हम नॉर्मल लैंग्वेज में गोटी रिंच बोलते हैं, इसका इंग्लिश लैंग्वेज कुछ होता है, आपको याद है तो हमें कमेंट्स करके बताइएगा, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स, इधर के टूल्स अभी बाकी हैं तो अभी कहीं मत जाइए, अच्छे अच्छे टूल्स अभी देखने के लिए आपको बाकी है। फ्रेंड्स ये है एलन की, तो इसका भी इस्तेमाल electrician करता है, कहीं कहीं इलेक्ट्रिक काम में आता है। उसके बाद ये है सूमी, नॉर्मल हम लैंग्वेज में, हिंदी लैंग्वेज में सूमी बोलते हैं। तो दो साइज के सूमी रखे हुए हैं, कहीं पंच करना हो तो पंच करने में काम आता है। एक ये मोटा वाला है, एक थोड़ा पतला वाला। इसके बाद ये फाइल है, जिसको रेती भी बोलते हैं, घिसने के लिए काम आता है ये। उसके बाद ये सीजल है, हम छेनी भी बोलते हैं इसको। तो ये वाल को काटने के बाद फोड़ने काटने में काम आता है। इसके बाद हमारे पास हैमर है, एक आधा किलो का, जो कील निकालने में ही काम आता है, इसे कील भी निकलता है आसानी से। और एक नॉर्मल हैमर है छोटा वाला, जो केसिंग पट्टी को ठोकने में या अलग अलग जगह पे कील वगैरह ठोकने के लिए काम आता है। उसके बाद स्क्रू ड्राइवर है एक हमारे पास छोटा वाला। इसके बाद ये है पाइप रिंच, गीजर को कहीं लगाना है तो गीजर के टाइट करने के लिए काम आता है, जो कनेक्टिंग पाइप या कोई पाइप टाइट करने के लिए। आजकल पीवीसी का पाइप हो गया है तो इसका इस्तेमाल नहीं हो रहा है आजकल। फिर हमारे पास एडजस्टेबल रिंच है दो साइज का, एक बड़ा है थोड़ा छोटा है एक। उसके बाद ये भी एक, इसको बोलते हैं इसका नाम भी मुझे याद अभी नहीं आ रहा है, आप हमें कमेंट्स करके बताइएगा, ठीक है। ये भी हम कनेक्टिंग पाइप वगैरह को गीजर के लिए चाहे कहीं पकड़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद हमारे पास नॉर्मल पन्ना वाला रिंच है अलग अलग साइज के। उसके बाद देखिए ये है बॉक्स बॉक्स रिंच, ठीक है। तो ये हम पंखा खोलने के लिए अधिकतर इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद ये है रिंग रिंच, तो रिंग रिंच का भी इस्तेमाल अलग अलग जगह पे होता है। ये पन्ना आप तो देख ही लिए। उसके बाद हमारे पास हेक्सो है, ठीक है, ये लोहा काटने के लिए काम आता है। तो ये छोटा हेक्सो भी एक आता है छोटा, जो केसिंग पट्टी को काटने के लिए या बोर्ड को काटने के लिए आता है। मैं पहले वीडियो में जिक्र कर चुका हूँ छोटा वाला हेक्सो का। उसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं फ्रेंड्स, ये लेबल है, तो ये लेबल देखने के लिए काम आता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास ये देखिए ब्लू धागा और कलर है, जो केसिंग पट्टी को दीवार पे ठोकने से पहले वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन मारने का, मतलब चिन्ह मारने का काम आता है। और इसके बाद देखिए स्क्रू ड्राइवर एक और बड़ा वाला हमारे पास है। उसके बाद पेन पेंसिल आप जानते ही हैं, आपको सामान का नाम लिखना है, कहीं काम कर रहे हैं कि ये रिक्वायर है तो पेन पेंसिल। पेंसिल तो दाग लगाने के लिए दीवार पे छेद करने के लिए काम आता है। और इसका ये शार्पनर है, जानते ही होंगे आप। ये चाकू है और ये एक पेपर कटर है जो वायर को छीलने में कभी-कभी काम आता है। तो ये हमारे टूल्स हो गए इलेक्ट्रीशियन के, मतलब इलेक्ट्रिकल के टूल्स। अभी भी और भी टूल्स बाकी हैं, इतना टूल्स ही नहीं है, और टूल्स बाकी हैं। आप हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, और भी आपको बड़े-बड़े टूल्स और छोटे-छोटे टूल्स देखने को मिलेंगे। तो ये आपको इसमें से चार पांच आइटम बताऊंगा जो नॉर्मल घर में रखना नॉर्मल आदमी को भी काम आता है, और स्टार्टिंग में आप काम सीख रहे हैं तो आपको ये रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स पहला नंबर ये टेस्ट लैम्प, ठीक है। उसके बाद लाइन टेस्टर रखना चाहिए, उसके बाद कॉम्बिनेशन प्लायर, उसके बाद ये पेपर कटर, उसके बाद ये वाला वायर स्टीमर, छोटा वाला एक हैमर रखना चाहिए, और आपको ज़रूरत है तो ये वाला टपाड़िया का सेट भी रखें। तो फिलहाल वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही और इंटरेस्टिंग आपको इलेक्ट्रिक के बारे में जानकारी दूंगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।